हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं। आज हम आपको त्रिफला चूर्ण के पांच nuskhe या आप कह सकते हैं त्रिफला चूर्ण के पांच फ़ायदों के बारे में बताएंगे। अगर आपको कभी भी हल्का बुखार हो तो पीपल का चूर्ण दो ग्राम और तीन ग्राम त्रिफला चूर्ण थोड़े शहद में मिलाकर सुबह शाम चाट लें, इससे आपका जो बुखार है वो ठीक हो जाएगा। अगर आप मोटापे से परेशान हैं तो एक गिलास ठंडे पानी में एक चम्मच शहद घोलकर प्रातःकाल एक चम्मच त्रिफला चूर्ण के साथ नियमित रूप से पिएं, इससे आपको वज़न कम करने में सहायता मिलेगी। अगर आपको खांसी रहती है तो शहद दो चम्मच और गाय का घी आधा चम्मच मिला लें, इसके साथ एक चम्मच त्रिफला चूर्ण मिलाकर सुबह चाट लें तो इससे आपकी खांसी की समस्या भी दूर हो जाएगी। अगर आप प्रमेह रोग से ग्रसित हैं तो तीन ग्राम त्रिफला चूर्ण, तीन ग्राम पिसी हल्दी और छः ग्राम पिसी मिश्री मिलाकर फाँक लें और पानी पीकर मुंह साफ कर लें। लगातार साठ दिन सेवन करने से सब प्रकार के प्रमेह रोग नष्ट होते हैं, रक्त की शुद्धि होती है और इससे त्वचा का रंग निखरता है। इसके अलावा दोस्तों, हमारा पांचवा और आखिरी नुस्खा इस प्रकार है कि अगर आपको जोड़ों में दर्द रहता है तो त्रिफला चूर्ण दो चम्मच यानी कि लगभग दस ग्राम दो कप पानी में डालकर काढ़ा करें और जब पानी आधा कप बचे तब उतार कर बिल्कुल ठंडा कर लें। इसमें एक चम्मच शहद घोल लें और आपका नुस्खा तैयार है। ऐसा आधा कप सुबह और आधा कप रात को सोने से पहले पीना चाहिए। इस प्रयोग से जोड़ों का दर्द दूर होता है और रोगी आराम की नींद सो सकता है। तो दोस्तों, ये हमने आपको त्रिफला चूर्ण के पांच नुस्खों के बारे में बताया। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।